तो बच्चो आज मों साट करने वाला है अपना नया चेप्टर इसका दाम है अर्थमाटिक प्रोग्रेशन क्लास 10 तो बच्चो यह चेप्टर में हम लोग बढ़ते हैं सीक्वेंस के बारे में आपने वर्ड सुना होगा पहले भी इस वर्ड से आफ एमिली यह हैं सीक्वेंस कुछ अलग नहीं बस आप आप आम भाशा में बोले तो यह कहलाता है अगर कहीं पर कुछ किसी पर्टिक्लर पैटर नंबर लिखे हुए हैं जैसे 1 2 3 4 यह भी तरीके का सिक्वेंस है हमारा ठीक है तो यह जो टॉपिक है अर्थमाटिक प्रोग्रेशन बेटा इसकी कि अधिमिवास रामानुजन यह इंडिया के ही मैथमाटिशियन थे हाला कि यह बाकी सब्चेट्ट्च तो इन्हों नहीं अर्थमाटिक प्रोग्रेशन की एक अच्छी शुरुआत तो अब इतना इंटर इंटर काफी जिए चाप्टर करें हम लोग आफ शीजा अब दा च प्रग्रेशन का मतलब होता है अंक गड़तिय प्रग्रति मतलब नॉबरों की प्रग्रति समझें आगे बढ़ना इसका मतलब नाम से आपको समुझ पार वालेरीक प्रग्रति नॉब हम लोग नंबर्स की जो आगे बढ़ना होता है उसके बारे में पढ़ने वाले हाला कि इसी को लोग बोलते हैं सिक्वेंस आम बाशना में तो आप लोग हम लोग पहले कुछ अपने बेसिक टॉपिक्स या बेसिक सेटमेंट्स लिखेंगे जो चैटर लोग यूज करने वाले हैं तो कॉल कुछ सुम देफिनिट रूल कि लिख ओपने मवर्स लेंज को अरेंज अरेंज इन डेफिनिट अज़शने डेफिन आधर अगार्डर एकॉर्ण टू संग डेफिनिट रूल क्योंपर एक रोल के ऊपर आधार एक तो लिखे होगे हैं तो उस चीज़ को हम लोग लोग सीक्वेंस बोखते हैं तो जैसे कि आपको बता हूं जैसे कि आगर आपको वाज है तो आप देख पा रहे होगे यह सारे नंबर्स असेंडिंग और में लिखे हुए या फिर इंक्रीजिंग फॉर्म में लिखे हुए तो यह भी तरीके का सीक्वेंस हो गया ठीके ना यह और नंबर्स आर इंक्रीजिंग और अंड़ल आधा यह गया ठीक है सपीन और यह प्रचिपरेंगे तो इन अंबर्स नंबर्स अकर इन सीक्वेंस अरकॉर इस तौन यह और यह होगे आपका सेकेड़ पॉइंट है इसे रिखाए एवन एटू एट्री एफॉर डश्य देश रिकातर एंद्ध इसमें की बेटा यह हमारा एवन होता है इसको बोलते हैं इसका अंत आपको नहीं पता है तो आपको बोल दिया कि इसका अंत क्या होगा तो इसके आगी पढ़ने वाले कोई आपको जानना है यह आपका है यह होता है रिखने का आम तरीका जिए अब आगे है असीक्वेंस इस सेट नाइट और इनफारिट नमड़ ऑफ टर्म्स मतलब उसके किसी भी स्जिक्वेंस के नमड़ टर्म्स यह नियधारित करते हैं कि वह सीपैंस हमारा इंफानाइट है कि फानाइट रहें तो पता था आपको सीक्वेंस सिक्वेंस टकी तो चला गया को पता है ऑंधा हो एक पॉइंस के दिए सेक्वेंस तक से श्यूंस के रहे कि एक पॉइंस सेक्वेंस और finite or infinite accordingly its number of terms ठीक है अर हाँ एक और चीक लिख दे एक और पॉर इसमा एक और पॉर इसमे अगा पॉर इसमे बीखने हम लोग if nth term of sequence if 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 nth term of sequence is known सब्सक्राइब क्या है इसका अगर हमको किसी भी सीक्वेंस का एन पाता है ना तो अम्हें को सिक्वेंस का कोई भी कोई विटाब आपको पता है तो आपको किसी भी स्ट्राइब पता है तो आप उस सीक्वेंस में आने वालग कोई भी टर्म आप बता सकते हो तो इसके वारे मैं आगे प्रोश्चन सेग्डू में कराऊंगा उसमें और अच्छे से समझने हैं तो यह वी समझ पाऊंगों कि अनट टर्म क्या होता है और अन स्था टर्म और और पॉइस पालोव खर्टन बदर्ब सकते हैं नों आज वह सीक्वेंस जिनके पास अपना प्रिकुलर पैटन होता है उनकाम को बहुत तो मैं और पॉम्हें किया करेंगा अग्ला कोई थे कि अब इस चैटर में यूज करने वाल है ठीक ना इसके अब इस चैटर में यूज करने वाले हैं ठीक ना तो अगरा पॉइंट ने फोटा कि अगर कोई भी सीक्वेंश अपना कोई पैटन फॉलो कर रहा है तो वह स्वारा प्रोक्रेशन कहा रहाता है जैसे कि मैं बोलूंँ आपसे थी थ्री फाइव सेवन नाइन यह सौन जा रहा है तो अब इसमें पैटन क्या है आप देख पा रहा हुगा पिछले वाले पीछले में दो जोड़ों करने तो आप 3 प् प्लस्टू करोगे तो इसके आगे सकते हो जैसे मैं यहां रिटन ने तो बता सकते हों कि नवाद 11 आने वाला है ठीक है यहां अब बता सकते हैं तो यह हम पाटर्ण पता चल गया है सीक्वेंस का जब हमको यह पैटर्ण पता चल गया तो ऐसे सीक्वेंस को हम लोग प्रोग्रेशन बोलते हैं ठीक है तो अब जैसे एक्जामपल बना आपको बता दिया यह प्रफिक है और एक और सबसे नोट- प्रोग्रेशन अर्सेक्वेंस और गोर्फिक होता है तो आप चाहूंत नाइए यह अच्छा पॉइंटेट ठीक है और प्रफिक्वेंस आ सब्सक्राइब or progression sequence but vice versa wise versa need not to be true need not to be जरूरी नहीं किसका वाइस बर्ने जो ज़रूरी हो अधिक जरूरी नहीं है यह लेकिन हर स्ट्रीक्ष फ्रोग्रेशन होगा यह जरूरी नहीं है तो अधिक तो आप हम लोगे ने पुछ आप प्रोगेशन और देखेंगे टाइपस और प्रोगेशन जैसा कि आपको पता है प्रोगेशन क्या होता प्रोगेशन वह सीक्वेंस इनके पास एक पैटर्न होता तो डिपेंडिंग पॉन ना पैटर्न अट मोलिकी प्रोगेशन को तेन भागों में बाटते मुछण स तीन तरीके के होते है पहला होता है यह आप लोग पढ़ने वालो इस चेप्टर में दूसरा होता है आपको जुमेंटरी प्रोग्रेशन थीसरा होता आपका हर्मानिक प्रोग्रेशन ठीक ना तो अभी आप आगे जाए जाएक पढ़ोगे इसे कि यह शायद क्लास 11 प्रोगेशन पढ़ने वालो लेकिन मैं इन हुआ है अप क्रोक्रोज टो टाइब लिए ज़िए बेज्ट अपर प्रोग्रेशन ब्लस अब फिर टमोड़ों ग्रेशन के प्रोग्रेशन उसकर आपि को ते तो में या फिर आप्टमाटिक फ्रोग्रेशन ठीक है इस इसकी है is obtained if each term is obtained by adding if each term is obtained by adding some fixed constant some fixed constant in previous term in previous term spelling mistake हो सकती है previous term is known as is known as AP अगर हमें पास if each term is obtained by adding some constant in previous term except first term except first term अगर हमको आने वाला नंबर किसी कॉंसेंट को एड़ करने पर मिल रहा है पीछवार नंबर पर जैसे कि अला मेरे पास कोई सेक्वेंस है जैसे कि मैं आपको बताता है यह अच्छा जोड़े लेंगे चलते हैं यहां पर यहां पर वो constant है वन जैसे कि हम वन वन प्लस वन करेंगे तब टू आएगा टू प्लस वन करेंगे तो थ्री आएगा थ्री प्लस वन करेंगे तो फोर आएगा ठीक ना तो देख पा रहे हो आप एक फिग्स प्रीवेस टर्म में वन एड कर रहे हैं तो वह चीज क्या कला है कि वह चीज हमारी क्याती है और्थमेटिक प्रोग्रेशन थे कि डेविशन दुबारा पाल रहां यह रिचक कर भीजेए इफ इच टर्म इस अप्टेंड बाइडिंग सम फिक्स्ट बॉट्स देखो आप में यह कि वैली बदल रहे हूं प्रिविएस टर्म में एक्सेट फॉर्स टर्म की बोला मैं किसी भी सीक्वेंस का फॉर्स टर्म कुछ भी हो सकता है उसके पास को पता है कि मैं दस में कोई हो कंसेन्ट में मतलब इस कर रहा है। में 14 कर लेक्र तो यह नो है हमारा भीस तो क्या हो पतल इसका हैाग किसी एक करते हैं कि प्रिफ्स को और हमको अहला है तो वो कह लाता हैं यह तो यह था आपको प्रशिंशन आप में सिर्फ आपको पास अप्ट पड़ना है थिक तो इसके वादं हुआ सब्सक्राइब करनें तो मेरा अगरेट्रिक प्रोग्रेस्वن ये फिरabhões इंदे जिए ओम्हेट्री प्रवेशन जी मेटकर ना चीज एयृ उब्तार जी मेटकर एक इसलों चीमेट्रीक पून्सेट की एड़कर जेपी में ऐसेट करते जीपी में लोग एक प्रच्लों को फिल्कस करते हैं तो ठीका बिलकुल सेम ऐसी डिखोंगे। इफ इच टॉंप इपेंड बाइ मल्टिप्लाइं सम्हीं से कॉंसेंग इंप्रिविए स्ट्रम इस नोन आज जी पी ठीक थेक ना एक सेप्ट फॉस्टब इसक फॉंप जीपी यह फिर जब टिक फॉर्श टर्म यह गया आपका जीपी और अब आता तीसा पॉंट एक हो अपका फिर आपका MP मतलब हार्मोनी ग्रोचन आर ग्रोचन अ वेश्ञ न यहां पिर बोल सकते हैं इसको उलोग एच पी होता है होता है sequence of quantities whose reciprocal are in AP मतलब यह sequence of quantities का sequence होता है जिनका reciprocal AP में हो जैसे कि बोलूँ अगर जैसे कि मैं बोलूँ अगर one one upon three one upon five one upon seven तो अब देख पा रहे होगे इनका reciprocal one रिसे पोकल तो बन ही आने वाला one upon three का reciprocal तो आप देख पा रहे हो इन में एपी है हम लोगो क्या कर रहे है प्लस वंकर सॉरी प्लस टू कर रहे है हर हर नंबर हर टर्म में हम लोग प्लस टू कर रहे है तो यह एपी मिल रहे है तो मतलब sequence of quantities sequence of quantities whose reciprocal are in AP are known as harmonic progression ठीक तो यह आपका ठीक साथ होगा है एक चौथा पॉइंट भी आता है वह होता है पॉइंट बना के क्योंकि वह एपी और जीपी को मिला के बनता है तो आपको एक एक च्छा पॉइंट बनाया गया है वह आपको कोई डिपेंड नहीं है पैटन में डिपेंड नहीं कर रहा है ठीक ना वो पड़ने वाले क्या क्या वोगया यूज करने वाले वो पड़िया हम लोग आप पैटन का यूज करता है मुझ झीकर तो आपना सब्सक्राइआ अपना आर्थमेटिक प्रोग्रेशन थे क्या तो चलिए शुरू करते हैं कि कि और झाओ तो बच्चों आप लोग साथ करने वाद है अपना अर्थमेटिक प्रोग्याशन मतलब एपी ठीक है ना तो डेफिनिशन आप लिख चुक्यों अभी मैंने लिखा ही डेफिनिशन क्या थी मेरे पास डेफिनिशन मैं दुबारा पढ़ता हूं एक बार टेफिनिशन थी मेरी एक पर देफिनिशन क्या थे दाटीक है फॉपार पॉपार लिख सकते ओंग जो भी है पुदिस और लिख सेथिए फॉपार ऑखिक है लिख लैवाशन थी कि उख टनerson थैकर घूची अगर नोट्स विघर ला रहे बनार टेफिनिशन और भाई को मैं दबारा हु झींशन तो देखो बिटा अब हमने बताया तो इस तो एपी में उस फिल्स कॉंस्टेंट को हम लोग बोलते हैं कॉमन डिफरेंस कॉमन डिफरेंस मतलब नाम से समझ में आएगा आपको जैसे की मेरे पास हमने एक्जामपर आपको दिया था 2 4 6 8 8 10 12 यह समया है आपको इस यह क्या थे अप्लाम सुम्ह कुणक श्यां यह स्मयें दिन हे अअले फिसे कॉंस्ते लुक्शिंट में बलस कुलंगा यह वोग में यह अब ले रहे बार-बार यह प्लस टू प्लस टू इसको असल में बोलते हैं क्या कॉमन्ट डिफ्रेंस क्यों बोल दिया यह फॉर्स्ट एम आप एक रिवान करता हूं आपको बता कि आए आप इसे बढ़ता चाला तो आप तो गोलते हैं देखो कि आप देख पार होगे ए करते हैं तब अगला वाला टर्म हमारे पास आता है तो उसी का अगे वाले टर्म से कोई करता हूं तो यह लिख्या है कि आप सब्सक्राइब कर सकते हो आप देखोगे कि आप सब्सक्राइब सब्सक्राइब करते हैं तो इस सब्सक्राइब बोलते हैं एक में कॉमन डिफरेंच ठीक है तो हम लोग इसको डिलोड कैसे करते हैं किसी एक को डिलोड कैसे करा जाता है की सिंपल जैसे कि तरीके से आफ्लोड करता वैं कि आप सब्सक्राइब आसे क्रीक क्構 unavेंख ऑप्सक्राइब Пр sequel के आट करने का तरीका घुक है लोग को अधिका धी है हमारा कॉमन डिफ्रेंस और जया अगर एट्टू को एवन प्रसटी लिखना हूं तो फिर क्या लिखते हैं यूँट्री को लिखेंगे हम लोग एटू क्या लिखेंगे एटू प्लस आ कि ना जिखो एक कॉंसेंट ही तो ले रहा है एड़ कर रहे है पिसले टम आपने और वार टो तो अन को लिखूंगा तो कैसे लिखेंगे ए एन- माइनध वारा ट्रम प्लस बी एन से पहले वारा टम क्या होगा एक यह प्रेक्ट करेंगे तो मेरे पास क्या तेगा यह होता है फॉर्म लिखने का ठीक लेकिन एपी का जनलर फॉर्म क्या होता है यह प्लस बी तीसरा टाम होगा मेरा अच्छा आप जैसे कि आपको बता है हम लोग एक एक कॉंसेंट को बार बार आड़ कर रहे हैं तो हम लोग यहां प्लिखने अंडो सिर्फ कॉमन डिफरेंस और फर्स टर्म के बेसिस पर हम लोग सिर्फ फर्स्ट यह और कॉमन डिफरेंस यान की इन दो चीजों का यूज करक लिख रहे हैं तो जैसे आप इसको प्रूफ कर रहे हैं तो कैसे प्रूफ कर रहे से मालूब मेरे पास एक सिक्वेल से 2468 ऐसे बादा जारा है तो देखो पहला टम्म मेरा है नुस्वास प्लूस दी बतलत कि मेरा टू है बी अंगो पता है यहां पर कॉमन डिफरेंस टू है सerson कि बने दूब है शुक्राइब होना त्पटो और अब कुला जो सभ कर लोगए डियर गीसितु ये मारा ये लिए को लिए घूमभुर्म एक एक को दिया सब्ब्स जिया होता है रहा Magnum कुछ कोशन जैसे का आपको कोशन जाए देधाद सिक्वेंस यह एक स्वेंस गवारे अनको तेरा गवल पता करना आप है तो क्या करते आउंगे करते हैं जो टर्म है जो टर्म है उनके बीच में डिफरेंस आरा कि नहीं आरा जैसे कि अगरा आप बोल दीजे अगर अगर आप बोलू 10-13 करेंगे तो क्या मेर पास अगर सब्सक्राइब सब्सक्राइब करेंगे तो मैश त्री ना तो इस इस अगर बढ़ते को जा रहे हैं वह वह अंका रिफरेंस भी यह मैस प्लड़ तो हमको पता है जैक किसी सीक्वेंस में जो डिफ्रेंस आता है वो कॉमा दा तो वह सिखेंस हमारा एक अर्थमाटिक प्रोग्रेशन क्या राता है ठीक तो अगर हमको पताना था कि यह हमको एक सीट्वेंस दिया गया है तेरा गरस साथ 4 ऐगे बढ़ा लिया है थिक किया वह इपी है क्यूं से चकर चाहरा कि यो टम्स है महारे एक आड़ा गूंस करा थो अरहा होता अगरू उसकर महां ना रहा होता यह तो यह बड़ा सिंपल सा करते हैं जितना हम उन्हें पढ़ा उतने की प्रेटिस करने वाले तो चलो कुछ कोशन देखते हैं कि कुशन आपको अगर किसी का किसी भी सीक्वेस का एनफ टम पता है तो उसका कोई भी टम निकाल सकते हैं मतलब एक पैटन है एक पैटन है हारे टम मेरा एक पैटन फॉलो कर रहा है यह अगर को क्या करना है आम को यह पता चल गया है और फॉस्स प्रस्ट तो निया गया है और अगर इसके बागी स्रीक्वेंस के नबर दिया गया है करते हैं तो इसका मतलब कर सकते हैं कुछ बुक्स की से दिखाते हैं कुछ बुक्स ए से दिखाते हैं तो आप दोदो के अभीच्वर हो जाओ क्या पता पेपर है कौन सी फॉर्म में आ जाए थीकर है तो हमको एले टर्म दिया है हमको फर्स फोर टर्म निकाल लें तो जहां जाब भी एन है वहां पर लोग वन देगें तो ती वन निकाल लें मतलब फर्स निकाल लें बनेन एब बनेन थे फिसथे इंट्व वन सब्सक्राइब लें तो कि मिश्च्वर अब रुट लूँको अच्छे अब इसके बाद आपको पताई एसकिंश में में वोगोग ठीकए ना है तो हम आप कोई प्रहिते हैं उसका सब्सक्राइब बॉला है कि एक सीक्वेंस है जिसका और और शिक्वेंस इसका इने पता है तो यह तो आप तो यह नहीं कर सकते हैं कि आपको पता है कि आपको नहीं आपको चार बोलें तो चारो इसी एक डाम को यूज़ वरके बनाओ लिए ठीक है तो टी त्री एंद की जगा पर रखा त्री एंद प्लस तो थी तो फॉर प्लस वन तो हमारे चार टम्स क्या होगे वो सब्सक्राइब इस्ट कुछ कॉमन टर्म निकाल है क्या क्या कॉमन टर्म देखेंगे यह तो डिफ्रैंस हो या फिर कुछ भी हो जैसे की जीपी में जैसे आम लोगो का एक पढ़ते ना एक पी में हम आप जो फि है कि नहीं तो उसकी वादा भी जाधा नहीं करते हैं इसे में एकसांपल देंदी आपको की कॉमन डिफरेंस और कॉमन डिफरेंस भी कोई चीज होती है ठीक है यहां पर आपको और अग्ला क्या है अगला मेरे अनेक्टम है टी एज इकोल चू टू एल स्क्वार प्लस ठीक कि अबको यहां पर कarenthal अब कम सुरिघ्र मियर्कर आपको इस प्राइव प्लस 3 टट्व मिञए टीट टू उन्टु प्लस स्वय फ्लास प्लस ठीक है एटाफ की त्हुंत दीजी क्या है हैं हम लोग n की जगह पर जो भी टाप निकाल नहां तो ऊपर इसा रखत ने कि सकतर हैं तो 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 यह वो यह रहाइगा वह ऊधिसरा नमबर लखेंगा सो फिर नॉब तो आप मेरे पास दो और है कि तरह करना यहां पर तीसरा में दिया गया है अब डालने के बात नहीं कुछ करना नहीं है बस एन के आप है वहले रखनी है पहले लिए 1 रखना है दूसरा टाम के लिए 2 रखना है ऐसे 3 और 4 ठीक ना और 4 लिखो सब्सक्राइब करें अब लोग पढ़ते हैं अब लोग पढ़ते हैं अगे अगला पूशन देखते हैं तो इसको इरेस करते हैं उपर क्या करना है में पास कॉर्शन है फाइंड कॉमन डिफरेंस ऑफ फोर वाइंगे इस मेरे पास एक ती रिखने हो निया पहला मेरा 3-2-7-12-1-1-2-1-1-1-3-2-1-1-2-1-1-1-2-1-1-2-1-2-1-2-1-2-1-2-1-2-1-2-1-1-2-1-1-2-1-2-1-1-1-2-1-2-1-2-1-1-2-1-2-1-1-1 को आदो दो दो निकालते हैं ये समखने हों दो को चिखने हैं तो ऑनने वाला टम माइनस पीछ ये जोगी चाहो बहु कोई भी दोट हाओ आगे वाले से से पीछ वाली को माइस कर दो थिक ना जैसे कि यहां पर माइनस 2 माइनस 3 माइनस करना हुआ पर हैं पहला वाराट तो माइनस 5 छेक करना है कि नहीं कर तो सबस्क्राइब इसमें से इसको मैस कर दिया हम इतना आएगा मैस मैस प्लस हो गया तो मैस 7 प्लस 2 देखो आप difference कॉमन यह आ रहा है तो मतलब हां अनुट साइक कर रहा है मैस 5 तो यहां पहले का अनसर क्या होगे आपका बाइना चीए नहीं है नहीं है यह बोला कि आगे नहीं है इसमें एक फिक्सक्संट हो रहा है क्या है है वह फिक्सक्सक्षास है तो यहां पे जीरो आप जाओ देखा दिखरा को दिख रहा है तो इसको मत गिनों लगें नगाल लेके लिए तो क्या क्या अब नाइन मैंने फाइब गुरूता है थर्टी मैस नाइन वह रूदा निखा यह तो आप तो करो गया मैंटीन नाइटन बैट टू कितना होता है एट होता है एक एक नाउनी सब्सक्राइब करवायत हो तो ऐसे भी दीफेंस क्या होगा वो तो तो आपने प्रूमेंस क्या होगा है तो अभी पर नहीं पर नहीं पर नहीं पर नहीं पर लुट पाफी अग्दम बेसिक पर लेवल चलाइब शर्फेस पर चला सब ठीक है ना भी रात उपर नहीं बड़ा तो यह वह वोगा फॉशन कोमने देंस के लिए आप देखते हैं आप कोशन मेरा है को चेमेरा राइट एलेट आप एट राइए फैन ये फिक हाविं फॉश्ट लएवकोड अदुम बॉर्स तर्म फेस और द्री आप दिया गया है फॉर और कॉमन दिफेस्ट दिया गया है मतलब की कॉमन दिदू ऐस वोला है तो दी से डिडोड करते हमें त तो जाद करो जनरल फॉर्म एप जनरल फॉर्म ओफ एपि तो एति होती यह अला़ आदा महत्वारा ए प्लस दी प्रस थूदी प्लस ब्लस ठीदी इस तरह कि ना तो लुकार्णा करना अधिक प्रेषिंगर घृपकी एपकी ने थि दूे तो आप चाहू इसका यूज करू ठीक है क्या करने वाले यह पैरा टम वेरा फोर है अला टम में एक यह प्लस मैनस्ती मतलब यह वं जाएगा एक डियाक लेते हैं पोर है अगलाइग़ Wednesday और सब्सक्राइब करेंगे तर्फ इक ना उसके पाने वाले ओने वाले मेरा है फुल्म है थिस और मेरा मैस दिकान मायस थी और यहां तर्म्स क्या गाने पहला टाम मेरा पॉर डूसके मैं अड़ह तर्फ टुसा माएगा मेरा वन सब्सक्राइब कर दो कि यहां पर माइस नाइन प्लस पूर माइस फाइव एंड सो और यहां पर आपको जो भी आपने पड़ा है जैसे हम बता चुके आपको एक्दम बेस पे चल रहा है सब कुछ जो जो चोड़ी चीज यहां पड़ी है इसलिए लगवारा हूं कि आपको वह चीज क्लियर हो जाए और अच्छे से क्योंकि मैस में जितने ज्यादा कोश्ण में करते हैं उतना ज्यादा और अच्छा हो जाता है फिलाप्रैक्टिस में इस अमैन परफेट मैस में तो यहीं हो पहला टाम है कॉमा दूसरा टाम है ए प्लस वन प्लस भी ठीक है ना इस वागटिसा दिशन दर्द हो गया यह साथत पड़ यह फार्ट प्लस जीज चीज ठीक है ना बीप्लस वं यह फो तीन टर्म जीर गया किसी एपी के और हमको बोल रहाएं कि इसके आगे तो सेंपल्स से आपको जो पता है किया किया हमको पाया था कवान इंगा खालते है यह फूझ मैंस यहां थीक है ए प्लस वन ड् MON अ प्लस-ब माइनस यह ना माइनस से गालत है तो मैं कि खोल देता हम यह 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 मांदस सर गहां दे हैं तो अच्छा काम करो आप इसको इसको अलब समझ नहीं पार होना तो इसको कैसे रिखते हैं यह लिखा हुआ एक साथ दिख दिया और यह प्लस नहीं होगा तो अब देखको एक सीवेंसी एक पैटर दिख रहा है क्या पहिदा मेरे पास बी दूसरा में पॉस बी प्लस वी प्लस तो चौशा के आगा एक प्लस ठीड़ी प्लस फॉर तो लोग एक इस चीज़ बन रही हैं तो यहां से कॉंसर रहा है टू मैस वन वन ही आ रहा है तो आगे के टाम इसके आगे के टाम पूशे जैसे कि आप तीन लिखे वह हैं तो पहले तीन लिख दिया है प्लस टू तो आगे चौथा टम क्या है मेरा चौथा टम हो जाएगा मेरा एक प्लस बी प्लस फॉर ठीक है ना यह हो गया कुछ इस तरीके से लेकिन आप से इस फॉर्म में लिखा है कोश्चन में अलग फॉर्म से दिया गया ना तो हमको जो आधिके टर्म वह भी इसी आप अगले टम में क्या होगा अगले टम में इसको ऐसे दिखा रहें देगा और इसमें अड़ कर देगा एक लस्टू कर देगा ठीक अगले टम में इसको ऐसे रख्टेगा इसमें कर देगा कर देगा कि या मैं अब इसको ऐसे रख्टेगा अब ऑब अ-प्लस-2 में तर देगा को वन एड़ में क्रामें जिके वन रहें लिखो यह वी सही था इस तरीका से अपछेक कर सकते हैं मैं सही गलत कर लेकिन आपको जो टांधी ए एक पी किको वो कुछ लेकिन आपको जब टर्म्स इन फॉर में दिये गए तो आपके अले टर्म्स आप लिखोगे वह भी आपको ऐसे ही बिखने पढ़ेंगे तो आप इसको सोचे हो कैसे देख लो डिफरेंस एक ही आरा कि नहीं आरा कि आपको अध्यार केरा मेर्ट कर रहा है तो आपको कॉमंटर्स है अध्यार गिवन थे यह तीर तम आपको अहले तीन टाम सुजब निखने थे आपने एक यह तोसरा इना तीसरा अ शेम प्लस यह था आपका बागी तिन तम इससे वा कोशन क्याएी यह ऐग्गा पास थोड़ा अच्छा लेवल होता है लेकिन कुछ जो एक लेवल होता है जो कुछ बच्चे पार पाते हैं वो शाइद कभी आया तर पास हाइर सेंड़े कुशन जाद आते हैं ठीक ना और आपके हाई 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 और स्कील बोलते हैं यह पर पास है अनधत टर्म ऑफन इवी इसमें क्या होता है अगर आपको फस्ट पर और शोड़ा अब आपको पता है किसी एपी में आपका फर्स्ट अगर यह है अगर आपको किसी एपी में आपका फर्स्ट चम ए है कॉमन डिफ्रेंस भी है तो उसके अधर तंप आप ऐसे लिख सकते हैं अगर आपको फर्स्ट और कॉमन डिफ्रेंस दिया गया है तो उसके अधर टंप को इस फर्म में लिख सकते हो इसकी एडिन वा बता दो इसकी एडिन थी एडिन थी एडिन तर्म और यहां है अगर किसी प्रोग्रेशन का आपको पहला टंप पता है और सब्सक्राइब तो इस तरीके से लिख सकते हो ठीक ना और अगर और अगर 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 आपका लास्ट तरम है यसा कि जीतो होगी आपका इन्फान सीजिस के लिए क्योंकि एन्फ तर्म तो आप इन्फान सीजिस में देखते हो ना लेकिन अगर आपके पास फानाइट सीजिस है मतलब इसकी आपको शुरुआत भी पता है और उसका अंत भी आपको पता है तो आप आप यह रखनास्ट टीक है तो यह होगी आपका एन्फ में कूछ चोटी सी जानकारी याशान कर दो कि अ कर दो ले को कर दो दो भी तार कि ले बड़र कर दो तो अ